नमस्ते, मैं डॉक्टर अमित तिवारी हूँ, I am a consultant urologist at Manipal Hospital पालम विहार गुडगाओं एक चीज जो मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ, वो है ladies को जो problem होती है, जो उम्र के साथ बढ़ जाती है, जो males में भी होती है और वो है urine leak की problem इसे हम urinary incontinence बोलते हैं, where आपके control के बिना urine egg drop बहार निकल जाता है females में इसके reason दूसरे होते हैं, males में दूसरे होते हैं, there are four types, एक stress incontinence होती है, एक urge incontinence होती है, एक mixed होता है, एक overflow होता है थोड़ा सा brief में, चारों के बारे में बोलूँगा आपको, stress मतलब जब आप खांसी कर रहे हो, या फिर आप उठके बैठ रहे हो, या फिर आप हस रहे हो, या कोई भी ऐसा काम जिससे पेट पे pressure पढ़ रहा हो, उस समय अगर urine leak हो रहा है, तो इसे stress incontinence बोलते हैं, ये mostly females म होता है, यानि कि 50-60 साल के बाद, इसमें आपकी नीचे की muscles, pelvic muscles weak हो जाती हैं, because of the lack of hormones, और urine का control usually चला जाता है, दूसरा होता है, urge, urge incontinence ये होता है, कि आपको urine का pressure लगा, आप bathroom तक गए, और bathroom तक पहुंचने के पहले ही, आपको कुछ drops urine से निकल गए, ये usually infection में होता है, च है, वो females हो, किसी भी age में, तो अगर आप urgency है, तो सबसे पहले हमें urine की infection rule out करनी है, दूसरा stones में हो सकता है, अगर वो stone lower ureter में फसा हुआ, तो bladder के बहुत पास, तीसरा होता है, mixed, यानि की mix of stress and urge, usually females में होता है, और इसके causes defined हैं, it needs to be evaluated, और last है, overflow incontinence, though usually उन में होता है, जि में diabetic, cystopathy, या फिर spinal cord की problem है, या फिर males, जिन की prostate बहुत दिन से enlarged है, इसमें क्या होता है, कि bladder already भरा हुआ है, उसमें जो urine आप निकल रहा है, वो overflow होता है, overflow as in, किसी कोई मटका भरा है, और उपर kidney से अगर थोड़ी सी urine आ रही है, तो bladder में इतनी जगह नहीं है, कि वो उस urine को accommodate कर पाए, और वो overflow हो जाता है, यूरिन के रस्ते, विच अगें प्रेजेंस आज इनकोंटिनेंस, इनकोंटिनेंस can be socially bothering, आप कहीं बाहर हो, आप को urine लीक हुआ, मतलब, obviously, no one likes it, and you get so conscious that आप बाहर जाना बन कर देते हो, तो point is कि it has to be evaluated at the right time, इसकी treatment है, चाहे वो मेल में ह हो, चाहे फीमेल में हो, चाहे किसी भी एज में हो, चाहे कोई भी तरह का इनकोंटिनेंस हो, it is curable, point is, you need to contact your urologist, thank you.